नमस्ते दोस्तों, मैं Suman sharma आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Suman Education hub में। एक कमेंट्स में रिसीव किया था अशोक कुमार जी का। सबसे पहले मैं उन्हें thanks करना चाहती हूँ कमेंट्स करने के लिए। कमेंट्स उनका ये था कि जो क्वाटेशन होता है एंड Proforma Invoice होता है उसको हम क्या कन्वर्ट कर सकते हैं Tax Invoice में, ये उनकी क्वेरी थी। तो आज का जो वीडियो है एंड आज का जो डिस्कशन है हम इसी टॉपिक पे करने वाले हैं। अगर आप क्वाटेशन एंड Proforma Invoice को Tax Invoice में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, ये मैं आपको बताने वाली हूँ इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी आप सभी लोगों से, अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हैं एंड न्यू व्यूअर हैं तो मेक श्योर मेरे चैनल को लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए एंड सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा, इससे इन फ्यूचर जो भी वीडियोस मैं अपलोड करूँगी उसकी नोटिफिकेशन आपको साथ के साथ मिलती रहेगी एंड आप मेरी कोई भी वीडियोस मिस नहीं कर पाएंगे। टैली एंड अकाउंट से रिलेटेड किसी भी टाइप की कोई भी कंफ्यूजन है आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं, डेफिनेटली उसका सोल्यूशन एंड रिप्लाई मैं आपको दूंगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं एंड देख लेते हैं कि क्वाटेशन एंड Proforma Invoice को कैसे आपको कन्वर्ट करना है in Tax Invoice।
Tally Prime open कर लीजिए, गेटवे ऑफ टैली से आपको प्रेस करना है डी एस एस। यहाँ देखिए सारे वाउचर्स ओपन हो गए हैं। क्वाटेशन देखिए, यहाँ पे क्वाटेशन वाला वाउचर है, एंटर प्रेस करेंगे तो जितने भी क्वाटेशन है वो ओपन हो जाएंगे। सपोज़ कीजिए इसमें से कोई एक क्वाटेशन है, इसको आपको Tax Invoice में कन्वर्ट करना है। जैसे कि ये पार्टी है आर एल, इसका हमने क्वाटेशन बनाया था। अब पार्टी हमें कह रही है कि आप हमें Tax Invoice जनरेट कीजिए, तो मैं आपको पहले शो कर देती हूँ कि जो सेल्स इनवॉइस है इसको जब हम कन्वर्ट करेंगे तो सेल्स इनवॉइस में कैसे शो होगा। तो सेल्स इनवॉइस में ओपन कर लेती हूँ। यहाँ पे देखिए सेल्स वाउचर है, सबसे एंड में आप देख सकते हैं सेल्स में लास्ट का जो इनवॉइस है 212 है, यानी कि 212 है। अब जो हम क्वाटेशन को कन्वर्ट करेंगे सेल्स इनवॉइस में तो इसका इनवॉइस हो जाएगा 213। कैसे होगा? सेम क्वाटेशन मैंने ओपन कर लिया है। अब हमें इसे कन्वर्ट करना है Tax Invoice में, तो राइट हैंड साइड में आप अदर वाउचर पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ से हम सेलेक्ट करेंगे सेल्स। सेल्स सेलेक्ट करके आप एंटर प्रेस करेंगे एंड उसके बाद आपको डेट चेंज करना है। तो जिस भी डेट में आप Tax Invoice में कन्वर्ट करना चाहते हैं वो डेट आप सेट कर लेंगे। तो अब देखिए इनवॉइस 213 आपको शो हो रही है, यानी कि सक्सेसफुली ये इनवॉइस कन्वर्ट हो चुका है क्वाटेशन इनटू Tax Invoice। चलिए इसका मैं प्रिंट प्रीव्यू आपको शो करती हूँ। देखिए Tax Invoice आपको शो हो रहा है, प्रीव्यू पे हम क्लिक करेंगे एंड यहीं से एफ फोर प्रेस करेंगे। अब आप देख सकते हैं जो पहले क्वाटेशन था अब Tax Invoice में वो कन्वर्ट हो चुका है। एज it is आपको कोई भी चेंजेस इसमें नहीं दिखेंगे। अगर आप चेंज करना चाहते हैं, कोई चेंजेस करना है तो आप चेंजेस करके उसको सेव कर सकते हैं। तो इस टाइप से हमने देखा कि कैसे क्वाटेशन इनटू Tax Invoice हमें चेंज करना है। मैं एक और आपको शो करती हूँ। यहाँ पे मैंने एक और क्वाटेशन ओपन कर लिया है त्रिदेंत का। अब इस क्वाटेशन को आपको Tax Invoice में कन्वर्ट करना है तो राइट हैंड साइड से अदर वाउचर पे क्लिक कीजिए एंड यहाँ से आपको सेल्स वाउचर सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद एफ टू प्रेस करके आप डेट चेंज कर लीजिए। डेट जैसे ही आप चेंज करेंगे तो जो सेल्स इनवॉइस की डिजिट है वो ऑटोमेटिकली सेट हो जाएगी। एंड यहाँ से मैं आपको प्रिंट प्रीव्यू शो करती हूँ इसका। तो प्रीव्यू पे हमने क्लिक किया है एंड ये इनवॉइस कन्वर्ट हो चुका है। देखिए आपको यहाँ पे शो हो रहा है Tax इनवॉइसेस। तो successfully quotation into tax invoice आपको ऐसे कन्वर्ट करना है। उसके बाद देखिए सेल्स वाउचर में चलते हैं एंड देख लेते हैं जो हमने कन्वर्ट किया था। ये देखिए एंड में आपको दो इनवॉइसेस शो हो रहे हैं जो हमने कन्वर्ट किया था। तो इस टाइप से आपको क्वाटेशन इनटू Tax Invoice में कन्वर्ट करना है। गेटवे ऑफ Tally से डी एस एस प्रेस करेंगे and D S S press करने के बाद यहाँ पे Proforma Invoice जो है ये वाउचर मैं ओपन कर लूँगी। अब मैं आपको यहाँ पे शो करती हूँ कि Proforma Invoice से आपको कैसे कन्वर्ट करना है Tax Invoice में। तो यहाँ देखिए ममता इंजीनियरिंग ये Proforma Invoice है, इसको हम कन्वर्ट करेंगे Tax Invoice में। तो राइट हैंड साइड से अदर वाउचर पे क्लिक कीजिए एंड उसके बाद सेल्स पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद आप डेट चेंज कर लीजिए, जिस भी डेट में आप इस इनवॉइस को जनरेट करना चाहते हैं। डेट चेंज करने के बाद ये आपका जो देखिए पहले Proforma Invoice था, अब ये सेल्स इनवॉइस में यानी कि Tax Invoice में कन्वर्ट हो चुका है। अब चलिए प्रिंट प्रीव्यू देख लेते हैं। प्रिंट पे क्लिक करेंगे आप एंड then current पे, यहीं से देखिए Tax Invoice आपको टाइटल शो हो रहा है। प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे एंड एफ फोर प्रेस करेंगे। देखिए Tax Invoice पहले Proforma Invoice था, अब ये Tax Invoice में कन्वर्ट हो चुका है। तो इस टाइप से आपको Proforma Invoice से Tax Invoice में कन्वर्ट करना है। एक और मैं आपको शो करती हूँ, Proforma Invoice हमने ओपन कर लिया है। राइट हैंड साइड से अदर वाउचर पे एंड then sales पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप सेल्स पे क्लिक करेंगे आपका जो Proforma Invoice है सेल्स यानी कि Tax Invoice में कन्वर्ट हो चुका है। इस टाइप से आपको सक्सेसफुली कन्वर्ट करना है Proforma इनटू Tax Invoice. देखिए प्रिंट प्रीव्यू में आपको शो कर रही हूँ, तो यहाँ पे प्रिंट प्रीव्यू में आप देखेंगे Tax Invoice आपको शो हो रहा है। तो इस टाइप से ईजिली आप अपने इनवॉइसेस को यानी कि क्वाटेशन एंड Proforma इनवॉइसेस को कन्वर्ट कर सकते हैं Tax Invoice में, जैसा कि मैंने आपको इस वीडियो में इंस्ट्रक्ट किया।
डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेकआउट करना ना भूलिएगा। टैली एंड अकाउंट से रिलेटेड मैक्सिमम वीडियोस के लिंक प्रोवाइड कर दूंगी, आप उन सारे वीडियो को वॉच कर सकते हैं। आप मेरे चैनल को सर्च भी कर सकते हैं। मेरे चैनल का नेम है Suman Education hub. आपको वहाँ प्लेलिस्ट भी मिल जाएगी, आप प्लेलिस्ट भी वॉच कर सकते हैं। प्लेलिस्ट आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। टैली से रिलेटेड छोटे से छोटे एंड बड़े से बड़े हर टॉपिक को कवर करने की मैंने अपने वीडियोस में कोशिश की है, स्टिल कर रही हूँ एंड इन फ्यूचर में भी मैं करती रहूँगी। बस आप सभी लोग का साथ एंड आप सभी लोग का सपोर्ट मुझे चाहिए। I wish ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर हेल्पफुल रही है तो एक छोटा सा काम कर दीजिएगा, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।
Thank you and keep watching my videos.